Hello friends, RealQuickAnalysis channel पर आप सभी लोगों का स्वागत है। तो चलिए अब जल्दी से हम चर्चा करते हैं अपने आज के RealQuickAnalysis की। हमारे लिए ऑक्सीजन कितनी महत्वपूर्ण हो सकती है यह हमें पता लगा कोरोना की इस दूसरी लहर के दौरान। स्वाभाविक है, किल्लत नमक की हो या ऑक्सीजन की हो, दोनों ही केस में कालाबाजारियों की मौज होती है। दुनिया का सबसे बड़ा कालाबाजारी तो हमारा पड़ोसी चीन है, जिसने न केवल ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर महंगे अनाप शनाप दाम पर बेचे, बल्कि उनकी क्वालिटी भी खराब थी। वैसे भी हम सभी जानते हैं कि निर्भरता सिर्फ शोषण को जन्म देती है, इसलिए चीन ने जो किया वह तो हमारे साथ होना ही था। लेकिन इस दौरान जमीनी कड़वी सच्चाई यह है कि भारत में नाम मात्र के लिए ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर बनते हैं और जो थोड़े बहुत बनते भी हैं उन्हें चीन से कंपोनेंट मंगाकर भारत में असेंबल किया जाता है। रॉकेट बनाने के मामले में हम दुनिया के अव्वल देशों में आते हैं, लेकिन ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर जैसे बेसिक इक्विपमेंट के मामले में हमारी गिनती पिछड़े देशों में की जाती है। हम सभी ने शर्म के साथ देखा है कि पिछले एक महीने में पूरी दुनिया के देशों ने भारत को ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर दान में दिए हैं। यह स्थिति पैदा कैसे हुई? तो उसका जवाब यह है कि अभी तक ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर को इंपोर्ट करने के ऊपर महज दस फीसदी की इंपोर्ट ड्यूटी लगाई जाती थी। अब आप ही बताएं, कोई भी कंपनी क्यों मैन्युफैक्चरिंग का झंझट मोल लेगी? वह तो चुपचाप चीन से ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर मंगा के अमेज़न और फ्लिपकार्ट पर बेचकर मोटा मुनाफा कमाएगी ही। और तो और हद तो तब हो गई जब कोरोना की दूसरी लहर के चलते ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर की भारत में इतनी किल्लत हो गई कि भारत सरकार को वह रही सही दस प्रतिशत की कस्टम ड्यूटी भी हटानी पड़ गई। अब पश्चात होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। लेकिन मैसेज क्लियर था कि ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के मामले में भारत को आत्मनिर्भर होना ही पड़ेगा। जब पूरी दुनिया भारत को ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर दान में दे रही थी, तब ताइवान ने भी यह उपकरण भारत को डोनेट किए। लेकिन ताइवान और दूसरे अन्य देशों में अंतर यह है कि दूसरे देशों ने दान करके अपना कर्तव्य पूरा कर दिया, लेकिन ताइवान की कंपनी ईएमजी टेक्नोलॉजी ने भारत में ही ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर की मैन्युफैक्चरिंग का निर्णय लिया और इसके लिए उसने तमिलनाडु में जमीन ढूंढ ली है और वह अभी इंडियन पार्टनर की तलाश कर रही है। अब आप में से कुछ लोग कहेंगे कि यह सब तमिलनाडु में ही क्यों हो रहा है, तो आपको इस सवाल का जवाब हमसे नहीं, अपने अपने राज्य के मुख्यमंत्रियों से पूछना चाहिए, क्योंकि जहां उन्हें कोरोना पर राजनीति से फुर्सत नहीं, वहीं तमिलनाडु की सरकार ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के उत्पादन के लिए किए जाने वाले निवेश पर तीस फीसदी की सब्सिडी दे रही है और उन्होंने यह निर्णय पिछले सप्ताह ही लिया है। इसे कहते हैं मौके पर चौका। तमिलनाडु की सबसे अच्छी बात यह है कि वहां किसी भी पार्टी की सरकार बनी रहे, वह इंडस्ट्रियलिस्ट को फालतू में छेड़खानी और परेशान नहीं करती हैं।
अगर आप दिल्ली से हो तो जरा सोचिए, क्या दिल्ली की सरकार ऑक्सीजन के लिए रोने बिलखने के बजाय यह नहीं कर सकती थी? उल्टा हमारे यहाँ तो चलन यह है कि इंडस्ट्रियलिस्ट और बिजनेसमैन को गालियां दो तभी वोट मिलेंगे। ऑक्सीजन संकट के दौरान आज वही टाटा, अंबानी और अडानी काम आ रहे हैं, जब बड़े-बड़े नेताओं ने हाथ खड़े कर दिए थे। एनीवे, ताइवान की कंपनी को बहुत बहुत धन्यवाद, उसने भारत में भी बड़े पैमाने पर ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के उत्पादन का निर्णय लिया। चीन जिस चीज की कालाबाजारी करके मालामाल होने का मौका ढूंढ रहा था, ताइवान ने वही प्रोडक्ट भारत में बना के चीन के बने बनाए काम को बिगाड़ दिया। दोस्तों, इस तरह के पॉजिटिव टॉपिक्स जिन्हें कवर करने का थोड़ा सा समय बड़े-बड़े यूट्यूबर्स को नहीं मिलता है, आपके लिए हम उन्हें लगातार कवर करते रहेंगे, इसलिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो दोस्तों, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आप सभी लोगों को आज का वीडियो पसंद आया हो। यदि पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कीजिए और चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।